नमस्कार, आप देख रहे हैं gardeningaesthetics. मैं हूं Anita Dinesh. gardeningaesthetics में आज हम बात करेंगे कंटेनर्स में किस तरह से lotus और water lily plant को लगाएं, क्योंकि इनको आसानी से घर में एक छोटे से container में ग्रो किया जा सकता है। इनकी बहुत सारी वैरायटीज आती हैं जिनको कि आप लगा सकते हैं। lotus और water lily दोनों को कंटेनर्स में लगाने का लगभग मिलता-जुलता तरीका है और इन दोनों में ही आपको बहुत सी वैरायटीज मिल जाएंगी। आप अपनी चॉइस के मुताबिक इनका सिलेक्शन करके लगा सकते हैं। मैंने अपना पहला water lily plant करीबन 20 साल पहले लगाया था। ये पर्पल कलर का water lily plant आज भी मेरे कलेक्शन में बना हुआ है। lotus और water lily को आप हमारे यहाँ समर प्लांट मान लीजिए, जो नवंबर तक तो आपको खिलते दिखते हैं, उसके बाद ये डॉर्मेंट हो जाते हैं। फिर अप्रैल के मौसम में इनमें ग्रोथ शुरू होती है और जैसे जैसे गर्मियां बढ़ती जाती हैं इनमें फ्लावरिंग शुरू होने लगती है। बहुत सारी ऐसी परेशानियां होती हैं जो लोग लगा रहे होते हैं वो फेस करते हैं, और जिन्होंने नहीं लगाया है वो तो सबसे पहले ये बोल करके चिल्ला पड़ते हैं, पानी में लगा लेंगे तो डेंगू सीजन में डेंगू तो नहीं हो जाएगा। तो मैं एक बात आप हम मैं एक बात मानती हूँ हमेशा, हम गाड़ी में चलते हैं, गाड़ी का एक्सीडेंट हो सकता है, हम एयरक्राफ्ट में बैठते हैं, कभी भी क्रैश हो सकता है। पॉसिबिलिटी तो हमेशा होती है, पर प्रिकॉशन हम हर जगह लेते हैं। वैसे ही अगर हम घर में container में lotus या water lily लगाएंगे और प्रिकॉशन लेंगे तो इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उल्टे कंटेनर्स में घर में lotus lily का खिलना एक अद्भुत अनुभव होता है, खुश कर देने वाला अनुभव होता है। ये आपके गार्डन में, बालकनी में सेरेनिटी भी लाता है, एक तरह का खूबसूरत माहौल क्रिएट करता है। सबसे पहले और जल्दी से ये समझ लेते हैं कि lotus में और water lily में फर्क क्या होता है। water lily की पत्तियां कुछ इस तरह की थिक और चिकनी होती हैं और ये थोड़ा सा पानी के ऊपर होती हैं और फूल भी पानी के बहुत ज्यादा ऊपर ना खिल के इस तरह से थोड़े से ऊपर खिलते हैं, यानी कि जस्ट ऊपर पानी के खिलते हैं। जबकि lotus की पत्तियां थोड़ी पतली होती हैं, इस तरह की ऊंची होती हैं और फूल भी काफी लंबी डंडी के संग ऊपर की तरफ खिलता है। और कलर की जो रेंज होती है वो water lily में बहुत ज्यादा होती है, जबकि lotus में नॉर्मली पिंक, रेड और वाइट, येलो कलर के फूल ही आपको दिखाई देंगे। इन दोनों को ही आप अपने यहाँ कंटेनर्स में लगा सकते हैं। lotus और water lily दोनों ही प्लांट सीड से, ट्यूबर, बल्ब से ग्रो हो सकते हैं। water lily के बल्ब कुछ इस तरह के होते हैं और इनके सीड से ग्रो करने का तरीका आपने हजारों बार देख लिया होगा, और अगर आपको नहीं भी पता है तो इस वीडियो के एंड में मेरा वीडियो लिंक मिलेगा, आप उसमें जाके देख सकते हैं। पर इनको ट्यूबर से या बल्ब से ग्रो करना हमेशा बेहतर रहता है क्योंकि उससे इनमें उसी सीजन में फ्लावरिंग होने के चांसेस होते हैं। अदरवाइज अगर आपने सीड से ग्रो किया तो सेम सीजन में फ्लावरिंग लगभग ना के बराबर ही होती है। ट्यूबर से lotus लगाने का फायदा ये है कि आपका प्लांट उसी सीजन में उसी समय फूल देने लगता है क्योंकि ये एक मैच्योर प्लांट होता है। जबकि जब आप सीड से ग्रो करेंगे तो लगभग साल से लेकर के दो साल तक लग जाता है उसमें पहली बार फूल आने में। और इसके साथ ही अगर आप नॉर्थ इंडिया में या प्लेन्स में रहते हैं तो बीच में एक डोरमेंसी का पीरियड आता है जब आपका प्लांट पूरी तरह से दिखाई देना बंद हो जाता है और फिर जैसे टेम्परेचर बढ़ता है वो रीग्रो होता है। ऐसे में फ्लावरिंग की जो गारंटी है वो नहीं हो पाती है। इसलिए जो बेहतर तरीका है वो इनके ट्यूबर से इनको ग्रो करने का है। और ये जो आप देख रहे हैं ये lotus के ट्यूबर हैं। इसमें मेरे पास तीन कलर के ट्यूबर हैं, एक येलो कलर के, एक मल्टी पेटल पिंक कलर का और एक रेड कलर का। और इन ट्यूबर्स को लगाने का तरीका बहुत आसान है। इस तरह से आप इनको पॉट में नीचे एक मोटी मिट्टी की परत डाल करके भी लगा सकते हैं, पर जो बेहतर तरीका मुझे लगता है वो लगता है पॉट में लगा करके उसको बड़े पॉट में डाल देने का, क्योंकि इसका फ़ायदा ये होता है कि जब आपको पॉट की सफाई करनी होगी तो आप इनको निकाल के अलग रख करके आसानी से पॉट की सफाई कर लेंगे। इससे आपके पॉट की जो का जो पानी है वो साफ सुथरा बना रहता है, तो देखने में ये अच्छा लगता है। दूसरा, इसमें किसी भी तरह की काई, फंगस और गंदगी नहीं आ पाती है, जिसकी वजह से आपके प्लांट की जो ग्रोथ होती है वो भी अच्छी होती है। तो पॉट में लगाने के लिए आपको जो मिट्टी रखनी होगी वो बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर में रिच रखनी होगी। अच्छी गार्डन सॉइल में काफ़ी अच्छी तादाद में ऑर्गेनिक मैन्योर डाल करके शुरुआत में आप पानी थोड़ा रखिए और जैसे ही आपको लगे कि आपके प्लांट में फुटाव चालू हो गया है, आपके ट्यूबर में फुटाव चालू हो गया है, तो इस पानी को बढ़ाइए और जैसे ही एक आध पत्ती निकले तो आप इस पानी को और बढ़ा दीजिए। कुछ समय बाद जब आपकी पत्तियां इस तरह की पॉट के ऊपर आने लगेगी तो आप समझ जाइए कि अब आपके प्लांट फ्लावरिंग के लिए प्रिपेयर हो गया है और अब इसमें फ्लावरिंग की पूरी पूरी चांसेस हैं। तो ट्यूबर से ग्रो करना हमेशा फ़ायदेमंद है क्योंकि इसमें फ्लावरिंग की, जल्दी फ्लावरिंग की, सेम सीजन में फ्लावरिंग की गारंटी होती है। अभी मेरे ट्यूबर्स फूटना शुरू हुए हैं तो इस स्टेज में इनमें फ्लावरिंग की नहीं, इनमें ग्रोथ की ज़रूरत है। तो हम बहुत ही माइल्ड क्वांटिटी में एनपीके और एक मुट्ठी से लेकर के और करीबन 300-400 ग्राम तक इनमें ऑर्गेनिक मैन्योर डालेंगे, क्योंकि lotus को अच्छी तादाद में ऑर्गेनिक मैटर की ज़रूरत होती है अच्छी ग्रोथ और फ्लावरिंग के लिए। और उसके बाद जब इस तरह की एरियल पत्तियां निकल आएंगी, यानी कि पॉट के बाहर ऊंची ऊंची पत्तियां निकल आएंगी, तब हम इनमें कोई ऐसी चीज़ डालेंगे जो फ्लावरिंग को इंड्यूस करेगी। पर क्योंकि मैं अपने lotus plant में छोटी फिशेस डाल के रखती हूँ तो इसलिए मैं कोई केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं करती हूँ। कोशिश करती हूँ कि मैं ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ही यूज़ करूँ, प्लांट बेस्ड फर्टिलाइज़र ही यूज़ करूँ। ऐसे में थोड़ी सी बोन मील मैं यूज़ कर लेती हूँ।
नौ, तेईस, बीस के कॉम्बिनेशन वाला एनपीके फर्टिलाइजर lotus में डालने के लिए, water lily में डालने के लिए परफेक्ट होता है। नौ परसेंट उसमें नाइट्रोजन होना चाहिए, तेईस परसेंट उसमें फास्फोरस होना चाहिए और बीस परसेंट के करीब उसमें पोटेशियम होना चाहिए। और इसके साथ ही एक अच्छी तादाद में ऑर्गेनिक कंपोस्ट हमेशा ही lotus या water lily पॉन्ड में अच्छा वर्क करती है और ये आप साल में कम से कम दो तीन बार जब इनका ग्रोइंग सीजन हो, इनका फ्लावरिंग सीजन हो तो डाल सकते हैं। सर्दियों के दौरान जब आपका प्लांट डॉर्मेंट हो जाता है तो उसको इसी तरह छोड़ देना चाहिए, उसमें कुछ भी नहीं डालना चाहिए क्योंकि तब ना डालने से कोई फायदा है, उल्टे ये आपके जो बल्ब्स होंगे या आपके जो ट्यूबर्स होंगे उनको फर्दर डैमेज कर देगा। पर एक बात हमेशा ध्यान रखिए कि जब डॉर्मेंसी का पीरियड भी आ जाए तो इनके ट्यूबर्स को या इनके बल्ब्स को पॉट में से निकालिए मत, उसी में पड़े रहने दीजिए। जैसे ही गर्मियां बढ़ने लगेंगी ये वापस फूटना शुरू कर देंगे और वापस उगाएंगे। बात कर लेते हैं बेसिक रिक्वायरमेंट्स की। lotus plant या water lily दोनों को ही लगाने के लिए आपको कम से कम छह घंटे की धूप वाला एरिया रखना पड़ेगा। साउथ ईस्ट, साउथ वेस्ट और साउथ, ये तीन जो डायरेक्शन है ये lotus plant या water lily plant दोनों को ही लगाने के लिए परफेक्ट है। इन जगहों पर धूप प्रॉपर मिलती है और खूब अच्छे खिलते हैं। ये ध्यान रखिए कि नॉर्थ इंडिया में lotus या water lily सीजनल प्लांट होते हैं, क्योंकि जैसे ही सर्दियां ज़्यादा बढ़ने लगती हैं इनके प्लांट गायब हो जाते हैं या डॉर्मेंट हो जाते हैं। बल्ब और ट्यूबर्स पड़े रहते हैं जिनसे कि ये प्लांट जैसे ही टेम्परेचर बढ़ने लगता है धीरे-धीरे ग्रो होने लगते हैं। अब बात आती है पानी की। लंबे समय तक अगर आपने पानी ऐसे ही छोड़ दिया तो पानी गंदा होने लगता है, उसमें हरे रंग की काइयां लगने लगती हैं जो आपके प्लांट की ग्रोथ को खराब करती हैं, पत्तियां खराब होने लगती हैं। एक बार जब आप पॉट को भर देते हैं तो आपको उसमें फिर तभी पानी भरना होगा जब पानी ऊपर से थोड़ा कम होने लगता है। पर lotus पॉन्ड में एक प्रॉब्लम आती है, वो आती है काई लगने की, गंदगी होने की। और ऐसा देखा गया है कि लोगों के पॉन्ड के पानी में इतनी ज्यादा काई लग जाती है कि उनका प्लांट खराब हो जाता है, क्योंकि lotus के लिए आपको पानी को लगातार रिसाइकल करना ही पड़ता है। चेंज करने का जो सबसे अच्छा तरीका है कि पाइप डाल दीजिए, एक्स्ट्रा पानी को बहते रहने दीजिए और धीरे-धीरे करके गंदा पानी निकल जाएगा, साफ पानी वापस भर जाएगा। और करीबन अगर आप 20-30% साफ पानी 2-3 दिन में एक बार डालते रहेंगे तो आपका प्लांट अच्छा चलता रहेगा। और 15 दिन में आप अगर अलग मेरी तरह पॉट में लगाया हो तो निकाल के रख करके अपने पूरे lotus पॉन्ड को धो के साफ करके दोबारा फिल कर सकते हैं। और अगर आप किसी ऐसी जगह रहते हैं जहां पर आप पानी को बहा नहीं सकते तो आप फिर ऐसा कर सकते हैं कि मग से कम से कम 20-30% पानी को निकाल दीजिए और फ्रेश पानी भर दीजिए। अगर आपने पहले से ही lotus या फिर water lily plant लगा रखा था पर उनमें कभी फूल नहीं खिले हैं तो आप तीन चीजों पे गौर कीजिए। पहली बात तो कहीं आपका प्लांट सीड से ग्रो हुआ तो नहीं है, अगर सीड से ग्रो हुआ होगा तो 1-2 साल बाद ही उसमें फ्लावरिंग होगी। दूसरी चीज है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कम लाइट में रखा है, क्योंकि lotus और water lily दोनों को ही फुल सनलाइट की जरूरत होती है, ब्राइट सन की जरूरत होती है।
कई बार मिट्टी में बालू की तादाद ज़्यादा होने से भी फ्लावरिंग पे रुकावट आती है, इसलिए मिट्टी को थोड़ा चिकना रखिए और उसमें ऑर्गेनिक कंपोस्ट बहुत अच्छी तादाद में मिलाइए। और इसके साथ ही साथ फर्टिलाइज़र के तौर पर उसमें बोन मील को मिक्स करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि बोन मील को मिक्स करने से आपके प्लांट की ग्रोथ अच्छी होगी। इनिशियल स्टेजेस में प्लांट की पत्तियाँ अच्छी आएँ तो इसके लिए आप इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट ऐड कर सकते हैं और माइक्रो न्यूट्रिएंट आप डेढ़ महीने दो महीने में एक चम्मच के करीब उसमें ऐड करें और ये आपके प्लांट में फ्लावरिंग को, बडिंग की प्रोसेस को, फ्रूटिंग को इंड्यूस करेगा। पॉन्ड्स में मॉस्किटो ब्रीडिंग, मॉस्किटो लार्वास को कंट्रोल करने का सबसे बढ़िया नेचुरल जो तरीका है वो है उसमें छोटी ब्रीड की ओपन पॉन्ड में अच्छे से सरवाइव करने वाली फिशेस को डाल देने का। हमारे यहाँ ये गप्पी फिश के नाम से आपको किसी भी एक्वेरियम शॉप में मिल जाएंगी और ये जो फिशेस होती हैं ये एल्गी, लार्वा इस तरह की चीज़ें आपके पॉन्ड से खाती रहती हैं, जिससे कि आपका पॉन्ड साफ बना रहता है, उसमें मॉस्किटो ब्रीडिंग नहीं हो पाती है। और ये एक आसान और नेचुरल तरीका है। और इसके अलावा बहुत सारी ऐसे केमिकल्स आएंगे जिनसे कि आप मॉस्किटो ब्रीडिंग को रोक सकते हैं। पर सबसे बड़ी बात ये होती है कि अगर आप lotus पॉन्ड में उनको डालेंगे तो अक्सर lotus के जो प्लांट हैं वो ख़राब हो जाते हैं, water lily ख़राब हो जाते हैं। इसलिए अगर आपको अपने पॉन्ड में मॉस्किटो कंट्रोल करना है तो फिर आप इन फिशेस को डालें।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ज़रूर पुश कर दिया करिए, क्योंकि gardening से जुड़े हुए मैं जो भी अपडेट करती हूँ वो आप तक उसकी वजह से झटपट पहुँचते हैं। मेरे वीडियोस अगर आपको पसंद आते हों तो उनको लाइक करना, उन पर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूला करिए, क्योंकि जब आप उन पर लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं तो वीडियो वो ज़्यादा लोगों तक पहुँचते हैं। Thank you very much.